प्राणनाथ प्यारे की जय, सत्गुरू महाराज की जय प्रतम लागू दो चरन को, धनी ना छोडायोखिन, लांक तली लाल एडिया, मेरे जीव के ये जिवन इन पाउ तले पडी रहू, धनी नजर खोलो वातुन, पलन वालू निर्खू नेत्रे, मेरे जीव के ये जीवन मेरे जीव के ये जीवन कह्या श्रीतार्तम इनको सब सेव को समेत परहेज कराया चार बात का, एक कबूल कर दिल लेत एक कबूल कर दिल लेत, एक हराम कह्या मांस को प्रणाम जी संदर साची जैसे कि कल आप सबने प्रसंख सुना कि कैसे श्री जी ठटा नगर से निकल चुके थे अरब जाने के लिए और कारज कारण कुछ ऐसा होता है कि उनको वापस लोटना पड़ता है और वापस लोटते हैं तो चींता मनी जी जो कबीर पंथ के बहुत बड़े अचारे हैं जिनके एक हजार के लगभग सिश्य है उनकी आत्मजागरती होती है और कैसे श्री जी उनका एहंकार नस्ट करके उनको तारतम ध्यान ग्रहन करवाते हैं अब जब भी हम वी तक सुनते हैं सुन्दर साजी तो हमें ये बात का चिंतन अवश्य करना चाहिए कि वी तक तो कई सालों की गटना है अनादी काल से चली आ रही है और अनंत काल तक चलती रहेगी सारा कुश प्रश्चंग जो इस जागने के ब्रहम्हान में भी चौथे और पाँच्वे दिन की लिला में धानिश्री देवचंदर जी के दंसे और श्री मीही राज जी के दंसे गटित हुआ श्री जी के रूप में, वो सारा कुछ तो समेट के नहीं वर्णन किया जा सकता है, लेकिन जो कुछ भी घटना क्रम वर्णित किया गया है, वो विशेश रुक से हमारी सिक्षा के कारण किया गया है अगर हम वानी भी देखे तो वानी भी इसलिए कही गई है कि साथ चर्णे है सोतो आये सही पर पिछले साथ कारण ये बानी कही तो बीतक में भी जो गटना क्रम बताये हुए है वो सिर्फ और सिर्फ हमारी आत्मजागरती के लिए ही है ताकि हम ना भूले तो आज हम उस प्रसंग को आगे बढ़ाते हुए जब चिन्तामने जी अपने एक हजार शिश्य के साथ स्री जी के चर्णों में तारतम ज्ञान ग्रहन करते हैं तो श्री जी उनको क्या कहते हैं ग्यान से उनस सब को पैचान हो चुकी है जैसे हम सब को हो चुकी है और हमने भी तार्तम ग्यान ग्रहन कर लिया है लेकिन सिर्फ इसको ही हम इती श्री ना समझे वास्तव में तार्तम ग्यान ग्रहन करना उसका मतलब क्या होता है वो यहाँ पर बताया जा रहा है श्री जी के द्वारा ही अगर तो कोई और महराज या कोई और व्यक्ति से हमें पता चले तो उसमें संदेव हो सकता है लेकिन साक्षात राजी ही यहाँ श्री जी के तन से गटिक होने वाली गटनाक्रम में हमें बता रहे हैं कि तार्तम ग्यान को ग्रहन करते समय उन्होंने उन सिश्यों को और चिंता मनी जी को क्या प्रतीजिया करवाई हम सुंदर साथ भी जो तार्तम ग्यान ग्रहन कर लिये हैं और सौचते हैं कि बस अब हो गया तो यह सही नहीं है हमारे लिए यहां पे बहुत बड़ी सीख दी जा रही है क्योंकि चमम तार्तम बोलते हैं तो मंत्र का अर्थ सिर्फ जब करना तो होता नहीं है उसे जीवन में उतारना होता है और हम क्या कहते हैं जब ए सुखंग में आव ही तब छूट जाए विकार जब ये सुख जिसका हम वर्णन कर रहे हैं हद बेहद से परेपरंधाम का उश अक्षातित प्रियतम का जो अनादिक अखंड सुख है जो आज दिन तक ना किसी को प्राप्त हुआ और ना ही कभी किसी को मिलेगा जब उनके साथ तक अक्षर ब्रह्म को ही वो नहीं मिल रहा है अक्षातित के मोहल में प्रेम इशक बर्दत सोसुध अक्षर को नहीं पिया किनविद केली करें वो सुख हमें जब यहाँ पे मिल रहा है तो वानी के द्वारा तो हम बहुत अच्छे से बता देते हैं कि क्या कुछ कहा गया है हम यहां से क्षर ब्रहम हांड से लेकर मूल मिलावे तक का परमधाम के कण कण का 25 पक्ष की लंबाय चोड़ाई सब कुछ बता रहे हैं लेकिन क्या सच में जिस सूप का बयान किया जा रहा है क्या हमने उनको देखा है उस राजी को देखा जो हमारे प्रियतम है जिन से हम तार्तम के द्वारा सनमंध स्थापित करते हैं क्या हमने उन पति को देखा है उस हमारी आत्मा के प्रियतम को देखा है क्या हमने अपने घर को देखा है यहाँ पे इतनी सारी माताएं बैठी है ज्यादा तर साधी शुदा ही है कोई भी ऐसी है जिनोंने विवाह कर लिया लेकिन अपने पती का चेहरा नहीं देखा है सिर्फ अपने पती का गुण घान करती है और जो लिखा हुआ है पती के द्वारा पत्र में उसको पढ़ती है और दुनिया को बताती है लेकिन पती को नहीं देखा है ना अपने घर को देखा है है कोई ऐसा और हो भी नहीं सकता है ना लेकिन हम ऐसे हैं हम जब कहते हैं कि तार्तम के द्वारा हम राजी के साथ हमारी आत्मा का सन्मन जोड़ते हैं ये सारे शरीर के जो रिष्टे हैं वो तो शरीर के रहते रहते ही कभी तो बदल जाते हैं और ना छूटे तो शरीर छूटते ही छूट जाएंगे जिससे हमारा अनादिकाल से सन्मंद है, अनादिकाल तक सन्मंद रहने वाला है, उस प्रियतम के साथ जब हम अपना सन्मंद स्थापित करते हैं, तो क्या हमने उनको देखा, अगर नहीं देखा है, तो यहाँ पे यही पताया जा रहा है, तारतम ग्यान ग्यान करवाते हुए सुन्दर साथ को कहा जा रहा है कि आपको तारतम ग्यान ग्यान करते समय किन चीज़ों का परहेश करना है एक हराम कहया मांस को दूसरा हराम शराब तीसरी औरत बीरानी तजे सो पावे हयाती आग यहाँ अगर हम इसका सिर्फ अर्थ देखे तो हमें यह लगेगा कि हमें क्या नहीं करना है मांस नहीं खाना है शराब नहीं पीनी है पर्स्त्री गमन नहीं करना है और चोरी जूठ नहीं बोलना है जो आगे के चरण में कह रहे हैं तो यह पांच चीज तो हम नहीं करते हैं इसका मतलब हमारी आत्मा जागरित हो जाएगी हमें कुछ करने की आवश्यक्ता नहीं है तो सबसे पहले सुंद साथ कई प्रतिग्या घ्रहन करवा रहे हैं ठठा नगर में है ना श्री जी जो बंदर के बिल्ड कुल पास में समंदर किनारे से नस्दीग अभी अगर हम चले जाए तो समंदर किनारे से नज्सदीग वाले जो प्शेत्र होते हैं वहाँ पे सब्जीयां वगेरा नहीं होता है, खेती कम होती है, तो वो क्या खाते हैं? मास, मचली, यही तो उनका मुल्भुद आहार होता है, प्रात्मिक आहार होता है, तो उस स्थिती के हिसाप से श्री जी बता रहे हैं, कि उन सुंदर साथ के लिए तार्तम वाने के जो जीवन में उतारने की बात तार्तम मंत्र में कर रहे हैं, तार्तम ज्यान हमें बता रहा है, उसके लिए क्या होना चाहिए होगा? दो बाते हैं सुंदर साथ जी, एक तो ये है कि मैं ये नहीं कहा रहे हूं, कि मान्स खाना चाहिए या नहीं घाना चाहिए, क्यूं बताया जा रहा है, वो समझना बहुत जरूरी है, इसका अर्थ तो मुझसे ज्यादा आप सबने सुंद रखा है, लेकिन क्यूं ये कहा ज हम तो मांस जैसे मैंने अभी का हम ना मांस भाते हैं ना श्राब पीते हैं ना पर्स्री गमन करते हैं और ना ही चोरी करते हैं ना जूट बोलते हैं तब तो हमारी आत्मार्जागरित हो जानी चाहिए थी आत्मार्जागरित होनी का मतलब क्या है यह रोग क्यों ना मिटे जो लो ना देखो मुख function हमें राजी का मुखारभिन दिख जाना चाहिए था मुल मिलावा दिख जाना चाहिए था तो क्या कारण है कि हमें नहीं दिख रहा है इस बात में हम थोड़ी देर के बात बात करेंगे सबसे पहले हम ये समझते कि उन सुंदर साथ को बताया जा रहा है कि आपको सबसे पहले तो ये मांस मशली जो खा रहे उसको छोड़ना है क्यूं? क्यूंकि वानी की चोपाई में बताया गया है पाक न होए इन पानिये चाहिए अरश का जल नहाईए हक के जमाल में तब होए निर्मन हम अगर चाहे कि हम अपने मन की निर्मलता नहाने मात्र से कर ले या पाठ या पुजा करके किसी बाहरी आडमबर से कर ले तो वो नहीं हो पाएगा उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा स्वयम को उस युगल स्वरूप के शोभा में सिंगार में साक्षात प्रीम का स्वरूप है उसमें डूबोना पड़ेगा और वो स्वरूप साथ जी साफ हुए बिना अखंड में क्यों पहुँचत तो हमारी सूर्ता ध्यान द्वारा तो हम बैठते हैं लेकिन सिर्फ बैठना ही सब कुछ नहीं है सूर्था हमारी कब पहुँचेगी परम्धाम जब तक हमारा हिर्दे निर्मल नहीं होगा तब तक हम जो फल की इच्छा कर रहे हैं जिस सुख को दिल में आने की बात कर रहे हैं जिससे सारे वि की सरीता ना बहे हम युगल स्वरुप को ना देख ले और वो कैसे दिखेंगे दो चीजे हैं मन निर्मल हुए बिना हम अखंड में नहीं पहुँच सकते हैं और जब तक अखंड में नहीं पहुचेंगे तब तक हमारा मन पूर्ण तरह से निर्मल नहीं होगा तो इसके कि सबसे पहले सात्विक आहार मन वच्चन और कर्म से हमें शुद्ध होना पड़ेगा मन से शुद्ध कैसे होते हैं जब हमारे विचार पूर्णतया शुद्ध हो जाएंगे सात्विक हो जाएंगे मन से हम किसी का भी अही चिंतन नहीं करेंगे मन से हम किसी भी प्रकार की ना हिंसा करे ना जूठ बोले जैसे कि यहाँ पे श्री जी कहरे चोरी जूठ बोलना तो मांस खाना वो आहार की शुद्धता में आएगा आहार की शुद्धता से क्या होगा जैसा अन वैसा मन तो यहां पे श्री जी लंबा लिस्ट तो नहीं बता सकते हैं कि आप लेसुन, प्याज, मिर्श, अचार ये सब मत खाईएगा एक ही चीज बताई है जो उन लोगों को आदत लगी हुई थी हम जब इस चरण को पढ़ते हैं तो हमें वर्तमान परिस्थिती या स्थान जिससे हम जुड़े हुए हैं जिसके बगेर हम नहीं रह सकते हैं उसी को कहा जाएगा अभख्ष और माया का भख्षन करना तो क्या करना है एक हराम कहा मांस को हम जब कुछ भी भोजन ग्रहांड करते हैं मांस जो व्यक्ति खाता है अगर उसको पूछा जाएगी आप मांस क्यूं खाते तो वो क्या कहते हैं अगर हम मांस नहीं खाएंगे तो जो मांस हारी हम जिन प्राणियों को खाते हैं उनकी संख्या बहुत बढ़ जाएगी और प्रकृति का संतूलन जो है वो इंबैलेंस हो जाएगा एक तो कारण ये बताते हैं दूसरा बताते हैं कि मांस से हमारा शरीर सशक्त होता है उससे हमें ताकत आती है तो उनको अगर बताया जाए कि पांडव में एक भीम है जिनके जितना ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने युद में जिन हाथियों को गुमा कर आकाश में फैका था वो अंतरिक्ष में आज भी गूम रही हैं उनकी रिप्लेस करके हम उस उन तत्व को ग्रहन कर पाए जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक है अगर यहां पे चर्चा में हम ज्यादा नहीं बता सकते हैं सुन्दर साची अगर आपके आसपास कोई मांस या कोई भी अबक्ष कदार्थ खा रहा है या आपको किसी को समझाना है तो ज्यान पीट के द्वारा ही विनाश का पर्याय मांसाहार करके एक बुक छपी हुई है आप उसका अध्यान कर सकते हो दूसरों को भी समझा सकते हो मोटे तोर पर आप इतना बता सकते हो कि जिस हिर्दे में हम उस अक्ष्रातीत को बिठाना चार है जैसा अन वैसा मन जै कि एक ही बार में काट दिया जाता है जब तक उनके शरीर से खुन ना निकल जाए तब तक उनमें प्रान रहने चाहिए उसलिए उनको रेंद रेंद कर काटा जाता है पूरा एक नली काटी जाती है धीरे धीरे से जब सारा खुन शरीर से निकलने लगता है प्रान उनके न कर और पका पका कर खाते कोई माता है बेने ऐसा भी कहती कि हम खूद नहीं खाते लेकिन हमारे पती खाते तो हम उनको बना के देते तो मनस्मृति में लिखा गया है सुंदर साची कि या तो कोई भी किसी भी मांसा हो रहे हो हो या किसी भी प्रकार का अधर्म हो उसकी जो उसको खरीदता है, जो पकाता है और जो खाता है, जो भी कोई माध्यम बन रहा है इस बीश में, वो सब उस पाप के भागिदार होते हैं, और उनको ये कर्म भूमी है, तो कर्म भुगतना ही पड़ेगा, अगर हम सोचे कि हम ब्रहमात्मा है, और हम कोई कर्म नहीं भुगतने पड़ेंगे, तो ये हमारी सबसे बड़ी भूल है, क्योंकि ब्रहमात्माओं के अंदर भी तो जीव तो सब के अंदर है, जनम तो जीव नहीं लिया है, ब्रहमात्मा तो सूर्ता है, जो आई हुई है, और उसका रोल कब होगा, जब हम ध्यान में डूब जाएंगे, तब वो आत्मा का अंकूर प्रेम में डूबेगा और हमें वो सुख मिलेगा, लेकिन तब तक तो कुर्बानी किसे करनी पड़ेगी, जीव को ही करनी पड़ेगी, जीव को ही इन सब चीजों का अभख्ष को छोड़ना पड़ेगा, दूसरा कहा गया है शराब, किसी भी प्रकार का नशा ही है, नशा किसे कहते हैं, जिसके बगेर रहा ना जाए, जो हमें बेचेन कर दे, तो चैसे अभी मैंने का कोई भी चीज ऐसी है, वस्तु ऐसी है, व्यक्ति ऐसा है, अगर हम ये कपड़े भी पहने हुए हैं, इसके बगेर भी अगर हम नहीं रह सकते हैं, तो ये भी हमारे लिए नशाही है अभी किरंतन गाया जा रहा था जो ज्यान उतो रखो धनी तुम्हारी में धनी जिस अवस्था में जहां पर भी रखे जैसे हम जिस बीतक को पढ़ रहे हैं सुंदर साजी पूरी बीतक में हम पढ़ेंगे कैसे देव चंद्र जी निकले है माबाप को छोड़ कर निकले हैं 16 साल की छोटी सी आयू में माएं अपने बच्चों को ग्यान पीठ में धरम के लिए समर्पित नहीं कर सकती है राजी के लिए कुछ दिनों के लिए भी नहीं बेच सकती है हम बोलते हमारे हिर्दे के टुकडे छोटे-छोटे से हैं अभी बड़े नहीं हुए हैं उस एच में उस उम्र में देव चंद्र जी गर से निकल गए हैं अब मिराज जी 12 साल की छोटी हम देव चंद्र जी के चर्णों में पहुंचे हैं उसके बाद भी हमें पता है कि पूरी उनकी जिन्दगी कैसी कभी अरब जाना पढ़ रहा है कभी बड़े तो कभी कुछ कभी कुछ कभी सद्गुरु नाराज है तो कभी चोरी का इल्जाम लग रहा है जेल में जाना कोई छोटी बात है और उसके बाद जब आरा सुन्दर साथ हम आगे भी तक पढ़ेंगे सुन्दर साची औरंग जेब भी शा करेगा भीख के टुकड़े भी मांग पर बैठे हुएं जिनकी हम गटना करें यह जीत की बीतक को सुन रहे हैं अभी भी तो पन्ना जी में वो समाधिस्त बैठे हुए हैं वो उस मूल मिलावे का आनंद ले रहे हैं और हमारे लिए प्रेना है हमें उनसे सीख लेनी है कि हमें अपने जीवन को किस प्रकार से करन हैं कि आप मांस खाना छोड़ो शराब पीना छोड़ो इससे हमें सीख लेनी कि हमें क्या करना है सुन्दर सार जी उस समय जो प्याज लेसुन मिर्श वगेरा मसाले हैं वो मांसाहार में ही डाले जाते थे हिंदू जो है वेजसास्त्रों को पढ़ने वाले वो सुद्ध शा करे कि आप मांस खाना बंद करो शराब किसी भी तमाको हो सिग्रेट हो यह किसी भी प्रकार कि चाय कॉफी का भी अगर हम नसा करें तो हमें वो भी चोड़ना है तीसरी औरत बिरा नींतर जो भी भाई है वो अपने से बड़ी बहनों को माता के रूप में देखे, हम उम्र को बहन की द्रिष्टी से देखे माता ये भी अगर भाई है, तो उनको हमारी ही उम्र के हैं सम कक्ष तो उनको भाई की द्रिष्टी से देखे या पिता की द्रिष्टी से देखे तो विकार आएंगे ही नहीं, आत्मिक द्रिस्टी से देखने पड़ तो ये भी नहीं होगा, तो यहां पे यही कहा जा रहा है, जब बताया जा रहा है कि तीसरी औरत बीरानी तचे मतलब शरीर, आहार को शुद करने की बाद पहले चरण में बताई गई, किसी भी प्रकार के नशी को छोड़ने से हमारी आदत चूड़ती है, जिससे हमारा मन शांत होगा, औरत बीरानी तचे का अरधात, हमें शरीर से भी क्या करना है, किसी भी चीजस के, शरीर द्रिस्टी से किसी को भी नहीं देखना है, सब को आत्मिक द्रिस्टी से देखना है, जब हम सब हम की ब्रह्मात्मा है, तो कौन स्त्री और कौन पुरुष, कोई दूजा मरद न कहा भी, एक मेहदी पाक पुरन, उस अक्षरातित, उस प्रियतम, उस हमारी राज्ये के बिना, तो कोई पुरुष है ही नहीं, जब हम उस भाव से देखेंगे, तो किसी के मन में भी विकार नहीं आएगा, और कह रहे हैं, एक सो पावे हयाती आप, जब हम मन, वचन और कर्म से अधर्म को छोड़ेंगे, तो हमें पावे हयाती आप, वो अखंड का जल, वो जमना जी का जल हमारे हिर्दय में प्रवाहित होगा, जिससे हमारा रोम-रोम निर्मल हो जाएगा, हमारा ध्यान जैसे ही हम अभी तो ध्यान में बैठते हैं सुंदर सार्जी लेकिन ध्यान लगना भी तो जरूरी है उस आनंद को पाने के लिए वो कब लगेगा जब मन स्थीर होगा मन कब स्थीर होगा जब हमारा आहार सात्विक होगा आहार सात्विक होने से क्या होगा हमारे विचार जो है वो सात्विक होंगे और चीत के सात्विक संसकार जो है अब तक के पूरवर जन्मों में हमारे जीवने जो भी कर रखा है उसमें जो सात्विक संसकार है वो सारे प्रबल होंगे और वो सारे हमें सहायक बनेंगे ध्यान में और फिर दीरे दीरे जिन हमारे प्रियतम को हम देखने का प्रयास करते हैं उनकी चवी हमारे सामने आती जाएगी जैसे जैसे वो प्रेम का स्वरुप हमारे हिर्दे में बसता जाएगा तब छूट जाए विकार वैसे वैसे ही हमारी आत्मा जागरित होती जाएगी और हम रहनी में स्थित हो जाएगे फिर हमें कोई बोलेगा न कि ये पीओ ये खाओ फिर भी हम उसमें लिप्त नहीं होंगे वो हमारे हमारा आच्रण ही बन जाएगा रहनी में आ जाएगा लेकि पहले जीवा शरीर से सात्वी करवा रहे हैं और अब क्या बोल रहे हैं चोरी भी नहीं करते हैं चोरी नहीं करना है इसका मतलब यह निसटी सिफिक की पैसे नहीं चूलातें चीजेन नहीं चुरातें अगर हम बोल रहे हैं न कि तुम दुल्हा में दुल्हनी और न जानो बात जी इश्क शो सेवा करो सब अंगो साक्षात जी कि राजी बस मुझे और कोई रिष्टा पता ही नहीं है सिर्फ आत्मी क्रिष्टा ही पता है कि आप मेरे दुल्हा हो और मैं आपकी दुल्हीन हूँ लेकिन वास्तव में अगर हम देखे तो हमें पता है कि राजी के लिए हमारे पास कितना समय होता है क्या सच में हम उनकी दुल्हीन बने हैं है ही हम परमधाम में लेकिन यहां पे हमारा आचरण क्या ऐसा है कि हम स्वयम को उनकी दुलहिन कैसा कैसी कौन से दुलहिन होगी जिसने अपने दुलहा के मुखारविन को नहीं देखा होगा जिसने अपने घर को नहीं देखा होगा है कोई नहीं है न फिर हम स्वयम को कैसे उ और आच्रण में नहीं लाते हैं, जब एसुख देव भ्रहम सिस्टिको तो में अंगनाना, तार्तम बोलते समय हम ये भी बोलते हैं, ये प्रतीजिया भी करते हैं, लेगिन क्या हम एसुख दूसरों को बाट रहे हैं, जब हम स्वयम नहीं ले पारें, तो हम दूसरों को कैसे बाट पाएंगे, जब हम स्वयम ही जागरत नहीं हैं, तो दूसरों को कैसे जागरित कर पाएंगे, तो सबसे पहली प्रात्मिकता ये है कि हम अपने युगल स्वरूप को देखें, और देखने के लिए, यहाँ पे श्री जी हमें बता रहे हैं कि चोरी, मन से भी हमें चोर कर दो, तो वो कर्म की चोरी है, मन से तो चोरी कर ही रहे हैं, अगर हम कहें कि हमने चाय कॉफी छोड़ दिया, ध्यान कर रहे हैं और चाय हमें बेचेन कर रही है, चाय की याद आ रही है, कोई ऐसे रिष्टों की याद आ रही है, तो वो भी हमारे लिए, हमने मन से तो सेव कर ही रहे हैं उनका बहार से चाहे छोड़ा हो संसार को बहार से छोड़ने से कुछ नहीं होता है ऐसा नहीं कि संसार को छोड़ना नहीं चाहिए लेकिन वो ही सब कुछ नहीं है वास्तविक संसार हमारे हिर्दय में बसा है उसको भी हमें छोड़ना पड़ेगा संसार की सारी इच्छाओं से जब हम परे हो जाएंगे तब हमारा ध्यान जो है वो हद से परे जाएगा तब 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 तो हम यहीं पर बैठे रहेंगे हम जब ध्यान करते हैं तो हमें पता है ना घर की चार दिवारी से ध्यान हमारा पौने गंटे तक तो बाहर नहीं जाता है हम राजी के थे राद के से चरनकमल देखते होते हैं, अमें विचाराता है बच्चे का, वो खूल गया है, खाया होगा, नहीं खाया होगा, बिमार होगा तो यद आएगी, कहीं और है, तो कुछ घर में कोई फंक्षन है तो उसकी याद आएगी कभी ये तैयारी करनी है, वो तैयारी करनी है, ग्यान पीट में रहते हैं, तो यहां पे भी बहुत सारे जिम्मेदर है, यहां पे भी हमें लगेगा कि ग्यान पीट की चार दीवारी में भी बहुत कुछ हो रहा है, तो यहां में लगेगा यह है वो है तो हमारा ध्यान तो घर की चाहार दीवारी से है, ज्ञानपीट की चाहर दीवारी से ही बहार नहीं जा पाता है, तो वास्ताव में सब कुछ छोड़ के बैठेंगे तब ना तभी बोला गया है कि पहले पीतु शर्बत मौत का कर तहकिक मुकरण माया से हम मर के बैठेंगे जब थनी के लिए तब ही हमारी सूर्था उस अखंड में जाएगी यहां पर जब चोरी करने का कह रहे हैं मतलब सिर्फ बहार्क चोरी नहीं मन वचन कर्म से किसी भी प्रकार की चोरी ना करनी और जूठ बोलना वो है वानी का तब जूठ किसी भी प्रकार से नहीं बोलना है तब हमारी आत्मा जागरित हो पाएगी और जब जूठ बोलना है फिर भी सिर्फ वाचिक जूठ नहीं है वो भी मन वचन और कर्म से तो यह बहुत उपरी तोर पे बताया जा रहा है सुंदर साजी लेकिन हमें इससे सीख लेनी है क हमारा आहार साक्विक होना चाहिए किसी भी प्रकार का नशा किसी भी चीज से इस संसार की किसी भी चीज से हमारा नशा नहीं होना चाहिए लट नहीं होनी चाहिए लट नहीं हो तो क्या होगा अगर हमें सिर्फ यही रट लगी हो फेर फेर चरन को निरखिये रूम को यही लागी रट, रट लगना मतलब उसकी लत लग जाना, आदत लग जाना, अभी हमें जो माया की आदत लगी है वही आदत जब हमें उस युगस्वरुग को देखने की लग जाएगी कि मुझे उनको देखना है, वो मेरे प्रियतम है, मुझे क्यों नहीं दिखेंगे, मेरा अधिकार है, और मैं इस ब्रह्मान में उनकी लिए आई हूँ, वो ये घ्यान को मेरे लिए लेकर आया, अगर मैं नहीं देखूंगी तो और कौन देखेगा उनको, वो इतने सुन्दर है, लेकिन मैं उनको ना देखूं, तो उनकी सुन्दर्ता, और कौन देखेगा, है कोई परमधाम में ब्रह्मात्माओं के अलावा, जो राजी की सुन्दर्ता को देखते हैं, वो इतना मधूर बोलने वाले हैं, अगर हम उनको नहीं सुनेंगे, तो कौन सुनेंगा उस मधूरता को, वो प्रेम की अनंत सागर लिये हुए है, लेकिन वो प्रेम हम पर नहीं बरसाएंगे, तो किस पर बरसाएंगे, तो वो हमारे लिए आए हैं, हम उनके लिए आए हैं, तो हमें अपना ये उत ही यागई हो जाएगी अब हम कभू ना करें वह सब एक स्वर में कहते हैं कि शृजी आपने जो बोला इन बातों को हम कभी नहीं दोर आएंगे आपने जो बोला आखिन रहेंगे हं। हमका बे शक्ऴ क्योंकि हमने आपके अंदर साक्षात अक्षातीत हमारे धाम के धनी प्रियतम की पहचान की है फिर क्या होता है सुंदर साथ जी चींता मनी जी जब एक हजार सिश्य के साथ श्री जी के चर्णम में तार्तम ग्रेंड करते हैं तो छोटी बात तो है नहीं तो उस बात का प्रचार प्रभाव जो है वो पूरी ठठा नगर में पड़ता है बहुत सारे लोग सुनने के लिए चर्चा आता है कि जब इतना बड़ा आचारे उनके चर्णम में अपने एक हजार सिश्य के साथ चला गया तो बहुत बड़ी बात है तो कोई देखने के लिए आता है कोई दर्शन करने के लिए आता है कोई चाह से आता है कोई प्रवाह स पुश कर जाती था, जो श्री जी की चर्चा सुनने के लिए आया करते थे, अब उस समय श्री जी अखंड व्रज और रास की चर्चा करते के सुनाते थे, अब इस ब्राम्मन ने भी चर्चा सुनी उसको बहुत अच्छी लगी, वो रोज श्री जी के लिए दूद देने के ब एक बहुत बड़े सेठ है, जैसे चिंतामनी जी कबीरपंद के अचारे बन के बैठे हुए थे, और थी परमधाम की ब्रहमात्मा, वैसे ही परमधाम की एक ब्रहमात्मा है आसबाई, जिनको हम लालदाशी कहते हैं, जिनके तन के द्वारा माध्यम से ये बीतक लिखी गई है वो लालदाशी की आत्मा कैसे जागरित होनी है, उसका अब प्रसंग बन रहा है सुन्दर साथ जी, तो चतुरा पो करना उसके लिए माध्यम बनते हैं, वो श्री जी को दूद देने के बहाने आते हैं, और श्री जी की चर्चा सुनते हैं, अखंड व्रज रास की चर्चा उनको इतनी अच्छी लगती है, और वो चतुरा पूरा दिन तो थोड़ी ना दूर बांटते फिरेंगे, तो बाकी के समय पे वो काम करते थे, तो वो गोदाम था सेट लक्षमनदास जी का, बहुत जहाजों से उनका अरब देशों में व्यापार चलता था उस समय, तो गो नहीं आप यह चछा किया करते हैं और अखंड व्रज और रास की बात करते हैं, तो क्या आपने वो अखंड व्रज और रास को देखा है रे अग सेटलक्षमांदासटी कहते हैं कि नहीं, उसको इस दृष्टि से नहीं देखाजा सकता है, चतुरा कहते हैं, अच्छा, फिर कौन सी दृष्टि से देखा जा सकता है? तो वो बोलते हैं, उसको तो दिव्य दृष्टि से, आत्म śm Congress से देखा जा सकता है, तो अब चतुरा कहता है अच्छा फिर वो आत्मिक द्रिस्टी वो दिव्य द्रिस्टी जिसकी आप बात कर रहे हो इतना समय हो गया आपको भागवत सुनते सुनते वो दिव्य द्रिस्टी आपको प्राप्त हुई अगर नहीं हुई है तो कैसे और कब प्राप्त होगी अब ब्लक्ष्मन दाची चुप उनको जवाब नहीं आ रहा है अब चतुरा पो करना और प्रश्न पूछ रहें अच्छा आप बताते हो कि वो अखंड व्रज और राज जो है वो इस ब्रह्माण से अलग है तो ये बताएए जब महाप्रलय में पांच तत्व तीन घुन और ये च अखंड का मतलब ही ये है कि जिसका कभी लए ना हो और दूसरा प्रश्न भी पूछता है कि अखंड आप व्रज को भी कहते हो अखंड आप रास को भी कह रहे हो व्रज में तो दिन और रात की लीला है और रास जो है वो रात की लीला है सिर्फ तो अगर तो रास की लीला अखंड है और दिन हो जा रहा है तो रास भंग हो गया लीला भंग हो गई ना और अगर तो व्रज अखंड है तो रात दिन हो रहा है रात के बाद दिन होना ही पड़ेगा ने तो व्रज की लीला पूरी नहीं हो पाएगी व्रज की लीला पूरी होती है तो राज की खंडित हो जाती है तो ये दोनों अलग-अलग अखंड होने चाहिए कि जहां पे एक लीला है कि रात ही निरंतर चली जारी है और राज चल रही है तब ही उसको अखंड राज कहा जाएगा और दूसरी लीला है व वो अखंड वरज कहां रहेगा, वो अखंड रास कहां रहेगा, और आप कहां जाएंगे और आपको वो दीवी वरश्टी कब और कहां मिलेगी, तो इसके उत्तर में लालदास जी मौन हो जाते हैं। अब लालदास जी को लगता है कि तब लालदास चौक या आश्चरी चकीत होकर चौक गए कि ऐसे प्रश्ण हे कहां से पूछ रहा है आज तक तो मैं उसको चर्चा सुनाता वो सुनता आ रहा है अब ऐसे ऐसे प्रश्ण पूछ रहा, प्रश्न भी सहहें है उसके, निर्वत्तर हो जा रहा हूं मैं, तब वो बेचेन होकर व्यगर, उनको पूछते हैं त्ये कहाँ सुनीये बात, चतुरा तुने ये बात कहाँ से सुनी ऐसी अद्बूत बात, तब चतुरा पोकरना उनको कहते हैं, तब कहया चतुरे ने कोई साध आये इंठोर, यहाँ पे एक अलवकिक साधु महात्मा आये हुए हैं, जो अखंड व्रज रास और उससे भी परे की बात करते हैं, और आप तो सेट बन के बैठे हैं, और माया की संपत्ति कमाने में इतना लगे हुए हैं, कि चिंता मनी जैसे कबीर पंद की अर्चारे की आत्मा जागरित हो गए, एक हजार सिश्य उनके चरणों में चमर्पित हो गए, इतने सारे लोग जा रहे हैं, लेकिन आप तो बस माया के ही कारबार में लगे रहे हो, जो माया का शरीर आपका आज है और कल नहीं रहेगा, तो सिर्फ अखंडवराज और रास की बात करने से तो आपको कुछ हासिल नहीं होना है, तब लाल दास जी बोलते हैं, कि बात बिल्कुल सही है चतुरा, अब तो मुझे उन महात्मा जी के पास लेकर चल, तो चतुरा क्या कहता है सुंदर साथ जी, मैं उन् पूछ तुम्हें लेचल, सोचिये, लक्ष्मन दास जी लोकिक त्रिष्टी से देखा जाये तो सेठ है, चतुरा उनके यहाँ पे सेवक है, लेकिन उनके लिए चतुरा पोकरना के लिए जागरित ब्रमात्माओं के लिए लोकिक रिष्टे कुछ नहीं होते हैं, वो लोकि मालिक है मेरी आत्मा के, अगर उनका आदेश होगा, तो मैं आपको ले जाऊंगा, हमारे जैसे नहीं हम और आप होते तो क्या सोचते सुन्दर साथ जी, कि सेठ जी को अगर मैं मना करूंगा, तो दुखी हो चाहेंगे वो, और मुझे नौकरी से निकाल देंगे, तो मैं क् होगा, सोचते ना, क्योंकि हमारी लौकिक बुद्धी है, लेकिन वो चतुरा है, जागरित प्रमहात्मा है, श्री जी की स्वरुप की पहचान की हुई है उसने, वो क्या बोलता है, कि नहीं, मैं उनको पूछ के, फिर आपको ले जाऊंगा, उनकी अनुमती लेकर आता हू चतुरा गया, श्री जी से अनुमती लेने के लिए, और श्री जी ने कहा, उनको बुलाओ सिताव, उनको शिग्रती, शिग्र मेरे चर्णों में लेकर आओ, मेरे पास लेकर आओ, तब क्या हुआ सुन्दर साज्जी, काहु काहु ने मने करी, किसी किसी ने मना किया, क्योंक के चरणों में चरचा तो चलती ही रहती थी चरचा के बीश में आखर जब चतुरा बैठा और चरचा के बाद में उनको पूछा तो सारे सेट बैठे हुए थे अब उन सेठों को लगा कि सबसे बड़े सेट तो लक्षमनदास जी अगर वो हमसे भी ज्यादा बड़े सेट आ तो हमारी महत्ता तो कम हो जाएगी, तो इसलिए वो क्या कहते है, सेट सेट दुश्मन होते हैं, क्योंकि उनकी आपस में बनती नहीं है, माया के विकार पूर्णत है, श्री जी के चरणों में बैठने मात्र से तो सब के जाएगे नहीं, तो वो सेट जो है वो आनाकानी करने लगते हैं, काहूं काहूं ने मने करी कि उनको मत बुलाईएगा, तब क्या कहा, श्री जी ने फेर महर करी उनके बाप, श्री जी ने एक भी नहीं सुनी, उन्होंने बोला कि जो भी हो, कोई अगर मेरे से ज्ञान चर्चा सुनना चाहरा है, तो इसके लिए सब को बनती हैं, मैं किसी को नहीं रोकूंगा, और श्री जी चतुरा को बोलते हैं, तो चतुरा बहुत खुशो कर, अब सेख लालदास जी को अपने साथ ही लेकर आते हैं, चला अपने संग लगाए, अपने साथ ही लेकर लक्ष्मन दास जी को स्री जी के सामने आ गए, अब दे व्रज और राज की, अभी तो सिर्फ प्रश्न ही सुने थे उन्होंने चतुरा से, जब उसका समाधान चर्चा में पाया श्री जी के मुखार बिंध से, तो अब उनके संचे मन की कुल्फत सब मिटी, अब उनके मन के संचे समाप्थ हो गये, और अब वो बार बार उस दिन उ अपने बाग में घूम रहे थे, सेठ लक्षमन दास्षी, और इतना बड़ा बाग था, वहां पे भी उन्होंने माली रखे हुए थे, उसमें एक माली है, जिन्दा दास्षी, अब उन्होंने भी स्री जी से तार्तम ग्रहन किया हुआ है, वो भी ब्रह्मात्मा है जागरित अब वो जिन्दा दास्ष माली उनको पूछते हैं, कि सेठ लक्षमन दास्षी, आप जिनकी चर्चा सुनने के लिए इतने दिन से जा रहे हो, क्या आपने उनके स्वरुप की पहचान की, या पहचान की बिना ही चर्चा सुने जा रहे हैं, अब सेठ लक्षमन दास्षी फ वो भी मुझे उनके स्वरूप के बारे में प्रश्न पूछ रहा है अब वो हात जोडते हैं और बोल रहे हैं कि कृपा करके तुम ही मुझे उनके स्वरूप की पहचान करवाओ अब जीन्दादास माली उनको लक्ष्मादास सेट को बता रहे हैं कि मैं आपको एक द्रस्टा करके आपको जगाने वाले श्रीजी हैं वो वास्तव में है कौन अब सुन्दर साजी मारकंडे रिशी के विश्य में दो तरह के गटना क्रम है उसमें से एक बात तो भागवत में बढ़ने की गई है दूसरी तार्दमवानी में बताई गई है भागवत में कहा गया है कि मा माहान योगेश्वर थे जिन्होंने अपने तब से नर नाराण भिशी को प्रसन्न किया था और उनसे वर्दान में जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे माया भी दिखाना और अपने चड़नों से अलग मत करना उनकी इन वचन को पूरा करते हुए त्रिपा करके जब उनको समाधिस्ट किया गया तब ध्यानावस्ता में उनको ऐसा अनुबव हुआ कि चारो और महाप्रलय का द्रिश्य है पानी ही पानी हो गया है पूरी श्रिश्टी में और वो कुद उसमें तैरते जा रहे है काफी समय तक वो भटकते रहे उस पानी में तब उनको एक बरगद के पेड़ का पत्ता दिखा जिस पे एक चोटा सा सिशु लेटा हुआ था जब उन्होंने उस बालक को देखा तो उसकी इतनी मुहनी चबी थी को उसको देखके वो मुहित हो गए और जैसे ही उस चोटे से बालक ने सांस ली तो मारकंडे रिशी उस सांस के साथ उस बालक के मुख से होते हुए उनके पेट में प्रवेश कर गए और उस पेट में उन्होंने मारकंडे रिशी ने पूरी स्रिस्टी को देखा वैसा ही द्रिश्य जैसा महाप्रले से पहले था सारे ग्रह नक्षत्र पूरी स्रिस्टी का द्रिश्य उस बालक के पेट में देखा और जैसे ही उस बालक ने सांस बाहर छोड़ी, उस सांस के साथ मारकंडे रिशी बाहर आ गए और फिर से उन्होंने देखा कि चारो ओर प्रले ही प्रले, पानी ही पानी है कुश समय के बाद पानी भी अद्रश्य हो गया, महाप्रले का दृष्य भी अद्रश्य हो गया और वो बालक के रूप में जो नारायन थे वो भी अद्रश्य हो गया और दूसरा जो प्रसंग है सुन्दर साजी उसमें ऐसा कहा जाता है कि मारकंडे रिशी ने जब अपने अराध्य नारायन को प्रसंद न किया आधी नारायन को तो उन्होंने उनको वर्दान दिया जब मारकंडे रिशी ने इच्छा की कि मैं आपके चर्णों से अलग भी ना हूँ और माया को भी देखू तो उनको आधी नारायन ने बोला ठीक है तथास्तु कहके वो अद्रिश्य होगे अब एक तिन वो पुष्वभद्रा नदी के किनारे चंदन गीस रहे थे गीसते इस्ते ही वो उनको ऐसा समाधिस्त हो गए और उनको अनुभव हुआ कि वो खुद को कैसे देखने लगे धूबन season अब अपने मूल स्वरोप की उनको विस्मृति हो गई वो स्वयम को धूबन के रूप में देख रहे हैं। माया का पसारा बढ़ता गया और जैसे व्रज में हमने कह दिया था ना राजी को पहले तो हम बहुत चाव से जाते थे काना के पास रास करने के लिए जैसे जैसे हमारा परिवार बढ़ता गया पुत्र पौत्री सारा कुछ बढ़ता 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 कामकाश बढ़ता गया, तो हमने उनको क्या कह दिया, कि आपको तो आप तो कुछ नहीं देखते हो, लेकिन हम तो कुलवद्वा नार है, हमें हमारी सासु गाल देती है, वैसे ही बिल्कुल क्या हुआ, इस प्रसंग में ग्रिहस्ती बढ़ती गई, अब धोभन DO Stir, क्योंकि कपडे भी धोने है, बोजन भी बनाना है, बच्चों को भी रखना है, तो कभी आगे-पीछे हो रहा है, कभी कपडे नहीं पहुंच रहे है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, आपस में तंग आके उन्होंने सोचा कि मैं आत्मात्या कर लेती हूँ किसने सोचा सुंदर साजी मारकंडे रिशी जो उस दोवन के रूप में आये हैं उन्होंने सोचा कि मैं आत्मात्या कर लेती हूँ जैसे ही वो आत्मात्या करने गए तो नारायन जो है वो रिशी बन के आए आदी नारायन और उन्होंने दरवाजा खटकटा के उनको बोला कि भूजन करा दो माई तो अब मारकंडे रिशी कहते हैं कि कहां मैं आत्मात्या करने जा रहे थी अब यह रिशी आए हुए उनको भूजन कराना तो मेरा उत्तरदाइत वह भूख जी रिशी के रूप में आयो है वो कहते हैं कि मारकंडे की कथा सुनाते हैं तब हम भूजन पाते हैं कि मैं भूजन तो कर लूँगा लेकिन जब तक मैं मारकंडे रिशी की कथा नहीं सुनाता तब तक मैं भूजन नहीं करता हूँ अब दोवन बोल दिये कि कोई नहीं से आदी नारायन को प्रसंद न किया, उन्होंने कहा कि आपके चर्णों मेद रहूं और मया भी देखूं, तो नारायन जी तब उनको पता चलता है, और जब ऐसे ही आत्म का हत्या करने को होते हैं, तो आदी नारायन आते हैं, रिशी का रूप लेके, और भोजन के लिए मांग करते हैं, और वो अब मारकंडी रिशी की कथा उनको सुना रहे हैं, अब इतना ही सुनते उसको लग गया, उदोबन को कि अरे, मैं तो स्वयम को भूल ही गई थी, अब उनको एसास होता है कि ये मारकंडी रिशी और कोई नहीं, ये तो मैं स्वयम ही हूँ, और ये जो मुझे चर्चा सुना रहे है, कथा सुना रहे है, ये तो स्वयम आदी नारायन है, उनके चर्णों में, जहसे ही प्रनाम करते कि प्रभू अब इस माया को मैंने देख लिया, इसको आप समेटो और स्वयम को, सारी माया समाथ हो जाती और स्वयम को फिर से वहीं पे जहां चंदन गीस रहे थे, वहीं पे खुद को तालाब के किनारे पाते हैं, अब सुन्दर साजी, ये चर्चा, ये सारा जब जिन्द धाम में इश्क रबत किया था, फिर हम सबसे पहले व्रज में आए, फिर रास में आए, फिर तीसरे चौथे दिन की लिला के बाद पांचवे दिन की लिला चल रही है, और स्री जी के तन में बैठ कर वो राजी ही हमारी आत्मा को जागरित कर रहे हैं, बाकी अखंड की बा बाद है, और मैंने तो अपने आत्मा के व्रियतों को पहचाना ही नहीं था, अब पूर्ण पहचान के साथ शद्धा पुर्वक जब चर्चा सुनने लग जाते हैं, तो अब उनके अंदर राजी की जोश की शक्ती आती है, जब राईल आता है, और अस्रा फिर राजी की ज बुनियाद बार बार उनको मूल मिलावा याद आ रहा है, और लौकिक द्रिस्टी उनकी अब गूम गई है, और थात उनकी आत्मिक द्रिस्टी जो है, वो इस खेल को ना देखकर बार बार अपनी बुनियाद, अपने मूल को देख रही है, उस मूल मिलावे में युगल स् सभाको स्वरूप को देख रही है और उसी में लीन होते जा रही है उसी आनन्द में डूपती जा रही है अब क्या होता है सुन्दर साथ जी जिन्टामनी जी भी आ गये हैं चर्णों में और इतने बड़े स्थेट लक्ष्मनदास जी भी आ गये हैं तो अब धीरे धीरे सुन्दर साथ का समू बढ़ता जा रहा है जो जो सुन रहा है सब प्रभावितों की स्रीजी की चर्चा सुनने आ रहे हैं जब इतने बड़े बड़े लोग जा रहे हैं तो कुछ न कुछ तो होगा ही तो सब प्रभाव से सुनने को आ रहे हैं बहुत सारे इमान दाखिल वह भय जाके धनी ये पकड़े हाथ लेकिन इमान जिसका द्रिड है जिसके धनी ने हाथ पकड़े है वही सुन्दर साथ में सच्चे हिर्दे से सम्मिलित हो रहे हैं बाकि चर्चा तो बहुत सुन रहें जैसे हम भी सुन रहे हैं सुन्दर साथ जी अगर रखेंगे तो हम भी ऐसे के ऐसे ही कोरे की कोरे ही आये हैं और कोरे की कोरे ही चले जाएंगे जो भी सुनते हैं जितना भी सुनते हैं उसको जितने भी अंश में जीवन में उतार सकते हैं उतना उतना उतारना शुरू करेंगे तो क्या होगा वानी कहती है वचने कामस धोई का जैसे जैसे हम इन वचनों को हमारे जीवन में उतारते जाएंगे, आचरण में लाते जाएंगे, वैसे वैसे ही हमारे उपर जो माया की कामस चड़ी हुई है, वो धूलती जाएगे, जैसे जैसे ही माया का प्रभाव कम होता जाएगा, हमारे अंदर प्रेम की पातरता आती जाएगी, तो यूगल स्वर्व तो हमारे हिर्दे में बैठके, कहते ही हैं ना, कि तुम पर दमदम जो बरतत चो सब इश्क खक का पल-पल महर करत, वो तो हर पल, इस गड़ी भी हमारे उपर वो ही प्रेम और आनन की वर्षा कर ही रहे हैं, लेकिन हमें उसका आयसास नहीं है, क्योंकि बारिश तो हो रही है, लेकिन हमने अपने घड़े को उल्टा कर रखा है, और हम बोलते बारिश नहीं हो रहे हैं, तो इसमें बारिश का कसूर नहीं है, राजी तो महर और कि वर्षा कर ही रहे हैं नीरनतर यमना जी की धारा हमारे हिर्दय में बैहर रही है लेगिन हमें उसका एसास नहीं हो रहा है क्युक्त हम usståja जैसे जैसे हम राजी की तरफ आगे कदम बढ़ाएंगे वैसे-वैसे हम पात्र स्वाधर श्रांद चाहेंगे औरbare खाई निर्मल होता जाएगा धीरे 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 करके वे युगल्ज परू कव सामने आजाएगे और कव हमारी आत्म है जाzkरित हो जाएगी हमें पता ही नहीं चलेगा लेकिन इसके लिए हमें निरंतर अब्रहाश करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि आज सुना और कल छोड़ा, परसो सुना और नर्सो छोड़ा, नीरंतरता होनी चाहिए, अगर यहां की डिगरी भी हासल करनी होती है, सुन्दर साजी एक डॉक्टर की डिगरी भी हासल करनी होती है, तो कितने साल पढ़ना पढ़ता है, बच्चे को अगर इंजीनियर बनाना है, डॉक्टर बन देता है वो बच्चा भी कितने घंटोंगा भोग देता है कितनी पढ़ाई करता है तब जाके कुछ हो पाता है पिता भोग देता है कमा कमा के लाता है उधारी करके भी कमाता है एक्स्ट्रा टाइम देके भी कमाता है कि बच्चे पड़ेगा तो उसका भविष्य सही हो जाए माता भी बाकी सब छोड़के बच्चे के पीछे लगती है चर्चा सुनने भी नहीं जाते हैं हम क्यों ताकि बच्चे का भविष्य बन जाए और हमारी आत्मा के भविष्य का क्या सुन्दर साथ जी यह सारे उत्तरदाइत्व हमें निभाने चाहिए लेकिन हमें यह भी सोच अगर हम शरीर के उत्तरदाइत्वों के लिए इतना समय देते हैं तो हमारी आत्मा के कल्यान के लिए हम कितना समय दे पा रहे हैं और हमारा जिससे आत्मीक सन्मंध है जिन ब्रहात्मा को उनको हम माया से निकालने के लिए और स्वयम की आत्मा को जागरित करने के लिए जा वयसे ही, स्री जी जहां जहां पर भी राजजी का पेगाम फैलेगा, वहाँ वहाँ माया भी तो राजजी का होकम पाके खड़ी होगी, तो अब क्या हुआ दज्जाल जो है वो खड़ा हो गया है, और वो क्या कर रहा है राधा वल्लभी मार्ग के वहाँ पर अनुयाई थे, आचार्य थे वहाँ पर, जैसे कबीरवन्द की आचार्य आ गए उनके चर्णों में चिंता मने जी, वैसे ही आचार्य है राधावल बीमार के जिसको कहा जाता है गुसाई जी, गुसाई तो अप ब्रंच है उसका शुद्ध शब्द है गो स्वामी, गो स्वामी गो कहते हैं इंद्रियों को, और स्वामी कहते हैं मालिक को, जिन्हों ने अपनी इंद्रियों पर वश कर लिया है, हम सब तो सामान्य मनुष्य क्या होता है, इंद्रियों के वश में होता है, कभी उसको खाने की लालसा सताती है, कभी उसको स्पर्ष की लालसा सताती है, कभी उसको कोई इच्छा दोडाती है कभी कोई रूप रस गंद और स्पर्श के पीछे ही तो हम भागते हैं कि हमें वहां से फ्रेम शांती और आनंद मिल जाएगा लेकिन जिनों ने इन इंद्रियों पर वश कर लिया है जो इन इंद्रियों का स्वामी है उनको कहते हैं गो स्वामी और जो जाधावल भी मारग के अचारे होते हैं उनको स्वामी कहा जाता है और उनमें क्या होता है वंश प्रथा होती गादी प्रथा है और अचारे के बाद उनके जो पूत्र हैं वो उस गादी पर बैठते हैं उसके बाद उसके पूत्र बैठते हैं एक वंश वाद की धारा बालकों को पूछते हैं और जब उनको भी प्रश्न नहीं आता है तो वो जाके पिताओं को पूछते हैं कि इसका क्या उत्तर होगा अखंडवरज और रास की बाद तो हमने सुना सुंदर साजी 14 साल जिससे देवचंद्र जी ने भागवत सुनी वो कांजी भड़ भी जब न कोई ऊतर नहीं थाता है तो क्या करेंगे निंळा करने लगे उनके पास मत जाना वोतो किरश्न को ही दो एक से ज्यादा बताते हैं कि व्रज में अकैंद कृष्न में अक्हंड करिश्ने कूछ अलगी बाते कर्ते हैं उनके पास जाओगे तो तो आपके भगिवर हमित हॉच करते हैं लेकिन जहां सूरज उदित हुआ हो सूरज के सामने कोई कितनी इचल उछाले या मिट्टी डाले कितने समय तक उसको आवरित कर सकता है वो घिर के उनी के चैरों पे पड़ता है उसी प्रकार से श्री जी के वानी के तेज के सामने तार्तम वानी के प्रकाश के सामने उनका कुछ भी नहीं चला और वो हाथ पठक कर शांत हो गए अब सुन्दर साजी यहां पर, चिंतामनी जी की जागरती हुई, लालदास जी सेट की जागरती हुई, बाकी बहुत सुन्दर साथ ठठानगर के श्री जी के चर्णों में आये, और ऐसा करते करते, श्री जी को यहां पर 10 महिने हो गये हैं, अब क्या हुआ? मौसम भई मसकती मसकत बंदर जाना था ना उनको और तुफान आया और वापस आ गये हैं क्योंकि इनकी जागरत ही होनी थी ये दो सुंदर साथ प्रमूख इसलिए वैसे तो सारे सुंदर साथ राजी के लिए प्रमूख है लेकिन जागनी यात्रा में आगे हम प्रसंग सुनेंगे ठठानगर के सेट लक्षमनदास ची और चिंतामनी जी दोनों उन बारा मोमिनों में से है जो औरंजेब के दरबार में श्री जी का और हम सब सुंदर साथ का घर्व से श्रिरुन्जा करेंगे तो उनकी आत्मा को जागरिद करने के लिए ही उनको वापस लाया गया था अब क्या हुआ तो श्री जी ने सब सुंदर साथे से स्विक्रती चाही और सुंदर साथी सब क्या कहते है आप इत बिराजे रहो श्री जी हमें माया में हम तो सड रहे थे आपने आके हमारी आत्मा को जागरित किया है, अब आप कहां जा रहे हो, आप तो हमारी आत्मा के प्रियतम हो, आप यहीं पे रहिए, आपको जिस कारण से वहां जाना है, हम उनको बंच से छुड़ा के लिए आएंगे, बस आपके हुकम मात्र से, आपकी कृपा मात्र से हम स तो आप सबकी आत्मा जागरित ना होती, उसी प्रकार से आत्माएं वहाँ पर भी तो अरब में भी है कुछ ना कुछ, तब ही निश्चित रूप से मुझे राजी वहाँ कारज कारण करके ले जा रहे हैं, तो वहाँ मेरा जाना ही आवश्यक है, क्या जाने किन कारणे मेरा जाना होती स्था, क्या पता किस कारण से राजी मुझे वहाँ लेकर जा रहे हैं, बहुत विंती साथे करी, सुन्दर साथ ने बहुत अरजी करी, मानी ना ही कोई, लेकिन श्री जी ने, देखो सुन्दर साथ जी, श्री जी के हिर्दय में उन ब्रहमात्माओं के लिए प्र लेकिन उन्होंने समझाया सुन्दर साथ को कि मैं यहां ना आता, तो आपके दुख न दूर होते, ना आपकी आत्मा जागरिद ना होती, उसी प्रकार से, अगर मैं वहां नहीं जाओंगा, तो ऐसी पता नहीं कितनी ब्रहमात्मा हैं, जो अभी भी माया में दुखी हो रह तो उनको इस प्रकार से समझा के, श्री जी अब वहां से मस्कत बंदर के लिए रवाना होते हैं, और नाव पर सवार होकर, ठटे नगर से लाठी बंदर आते हैं, और वहां से लाठी बंदर से नाव में बैठकर मस्कत बंदर पहुँचते हैं, और अब मस्कत बंदर से पर बुरा मान लेते हैं और घर बैठ चाते हैं कैसे राजी की महर से उनको ठोकर लगती है और वापस से वो द्रड्依ल एमान पे खड़ा होते है और ऐसा इमान और यहीरा भी उनके विरोद में हो जाएगा पूरा संसार भी चाहे एक तरफ हो जाए, फिर भी वो श्री जी से के प्रती अपने इमान को टस से मस नहीं होने देते हैं सुंदर साजी, वो प्रसंग हम कल देखेंगे, और आप सब के चरणों में यही बिंती है सुंदर साज की, कि जो प्रसंग आप गटना करम सुन रहे है उससे हर रोज कुछ न कुछ सीख लीजिए, जैसे कि आज हमने सुना कि हमारा आहार सात्विक होना चाहिए, ध्यान निरंतर होना चाहिए, और जिस स्वरूप से हमने तार्तम लिया है, उस स्वरूप की पूर्ण पहचान और उनकी उपर पूर्ण विश्वास होना इसी बिंती के साथ आपके चर्णों में राची के चर्णों में उस युगस्वरूप को भी यही अरजी है कि जो हमें समझा रहे हैं वो हमें जीवन में उतारने के लिए प्रेना दे और हमें अपनी मेहर की छत्रचाया में ऐसे ही बनाए रखे हमें भी सेट लालदासी की तरह अपने जोश के पात्र बनाए अपने प्रेम के पात्र बनाए और उस जागरित बुद्धी और निज बुद्धी के सिर्फ ज्यान तक सिमित ना रखे उसमें जो वर्णित किया गया है उस आनन से हमें सराबोर करें आए सुंदर साची इसी अरजी के साथ हम चौपाई दो आएंगे आगे की भी तक हम कल सुनेंगे प्रणाम जी महामति कहे ए साथ जी ए ठठे की बिता का अब कहो मसकत की जो आज्या है हाक अब कहो मसकत की जो आज्या है हाक जो आग्या है हाक बुली श्री प्राणनात प्यारे की जय सत्कुरू माहराज की जय